Katoriya विधानसभा क्षेत्र के लिए बिहार जनसंवाद का आयोजन हुआ, जिसमें सूबे के भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री रामनारायण मंडल एवं Katoriya के पूर्व प्रत्याशी सह राज्य महिला आयोग की सदस्य निक्की हेम्ब्रम उपस्थित थी। जनसंवाद को केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने संबोधित किया। उन्होंने जनसंवाद के माध्यम से अपने संबोधन में कहा कि केंद्र की सरकार अपने दूसरे कार्यकाल में बहुत सारे ऐतिहासिक कार्य कर रही है, जिन्हें हमेशा याद रखा जाएगा। वहीं विश्वव्यापी महामारी को लेकर केंद्र सरकार के द्वारा किए गए प्रयास और इस दौरान गरीबों को दी जाने वाली राहत की सराहना की। सूबे के मंत्री रामनारायण मंडल ने कहा कि केंद्र और राज्य की सरकार जन कल्याण के कार्यों को बढ़ाने वाली सरकार है। वहीं कोरोना काल में भी दोनों सरकार के कार्य लोगों को राहत पहुंचाने में काफी हद तक कारगर साबित हुई है। बांका जिला के पुलिस कप्तान अरविंद गुप्ता के निर्देश पर पूरे जिले में वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान Dhoraiya एसआई गोरखनाथ पासवान ने चार वाहनों को जब्त किया, जिस पर जुर्माना भी किया गया। चांदनी चौक के समीप स्थानीय पुलिस दल बल के साथ वाहन चेकिंग अभियान में जुटी थी। पुलिस के इस अभियान से वाहन चालकों में हड़कंप मच गया। पुलिस ने अधिकांश दोपहिया वाहनों की जांच की। इस दौरान डिक्की के साथ साथ कागजात की भी जांच की जा रही थी। सूत्रों का कहना है कि बढ़ते अपराध को देखते हुए यह अभियान चलाया गया है। एसपी के निर्देश पर Dhoraiya थाने की पुलिस ने भी सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया। बिना कागजात के वाहनों को जब्त किया गया। Dhoraiya थाना की पुलिस के द्वारा चार बाइक को जब्त कर चालान काटा गया। थाना प्रभारी महेश्वर प्रसाद राय व थानाध्यक्ष गोरखनाथ पासवान ने बताया कि यह अभियान लगातार चलाया जाएगा। उधर पुलिस कप्तान अरविंद गुप्ता ने बताया कि सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाने का निर्देश सभी थानों को दिया गया है। लगातार बढ़ रहे पेट्रोल डीजल के मूल्य को लेकर Sambhuganj प्रखंड कांग्रेस की ओर से कार्यकर्ता सड़क पर उतरकर बढ़े हुए मूल्य वापस लेने की मांग करते दिखे। इस दौरान कार्यकर्ता सरकार विरोधी नारे लगाते हुए बढ़े हुए मूल्य वापस लेने की मांग की ताकि किसानों और आम लोगों को कुछ राहत मिल सके। बांका जिला के Dhoraiya थाना क्षेत्र के डेढ़ू मोड़ के समीप ट्रक की चपेट में आने से Dhoraiya गांव निवासी अनिरुद्ध प्रसाद सिंह के 40 वर्षीय पुत्र शंकर कुमार गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना की जानकारी स्थानीय लोगों ने पुलिस को दी, जिसके बाद थाना प्रभारी महेश्वर प्रसाद राय एवं सहायक अवर निरीक्षक राकेश कुमार पुलिस दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे एवं स्थानीय ग्रामीणों के सहयोग से घायल युवक को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Dhoraiya लाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद चिकित्सक डॉक्टर दीपक कुमार ने गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए शंकर कुमार को भागलपुर मायागंज रेफर कर दिया। चिकित्सकों के अनुसार शंकर कुमार के पैर में गंभीर चोटें आई है एवं पैर बुरी तरह से कुचला गया है। घटना के बारे में Dhoraiya थाना के प्रभारी महेश्वर राय ने बताया कि panjwara की ओर से आ रहे ट्रक ने पैदल चल रहे युवक के पैर को कुचलते हुए आगे निकल गई। कुछ दूर आगे जाकर ट्रक चालक ट्रक को खड़ा कर फरार हो गया। वहीं पुलिस बालू लदे ट्रक को जब्त कर थाने ले आई है।